तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो आज हम देखेंगे आ, साइंस का 2024 में पूछा गया ये question paper है और ये CGvyapam द्वारा पूछा गया question paper है और ये आपका सीजी टेट एग्जाम में पूछा गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। ये सीजी टेट एग्जाम में जो अभी अभी फिलहाल जो क्वेश्चन जो एग्जाम हुआ है उसका question paper है ये। तो ये आपके सीजी आ, जो prayogshala technician और सहायक है दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये टेट एग्जाम का है। टेट एग्जाम में साइंस के सिलेबस में जो पूछा गया है तो किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है उसे हम देखेंगे। ये आपके एग्जाम के लिए सहायक होगा। ये सेट ए है, आप देख सकते हैं। चूँकि ये 2024 में अभी फिलहाल ही पूछा गया है इसलिए हम सारे क्वेश्चन करेंगे और ये इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए। डेढ़ सौ क्वेश्चन है तो केवल साइंस का ही करेंगे हम लोग, बाकी तो नहीं करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें बाल विकास भी होता है तो बाल विकास छोड़ करके जो जो भी है आपके उसको हम करेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे ये साइंस का जो question paper है इसे हम करेंगे यहाँ पर। चलिए ये यहाँ से स्टार्ट होता है साइंस का। रतौंधी, देखिए पहला ये 121 नंबर का क्वेश्चन है और किस तरह से पूछा गया है इसे हम देखेंगे। तो देखिए 121 नंबर के क्वेश्चन में रतौंधी किसके कमी के कारण होता है। तो देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है और ये जीके है, बहुत सारे एग्जामों में आता है। विटामिन ए के कमी के कारण होता है, आप सभी जानते हैं। रतौंधी जो रोग होता है ये किसके कमी के कारण? विटामिन ए के कमी के कारण। तो 121 का सी करेक्ट आंसर होगा। 122 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। प्रोकैरियोट्स में राइबोसोम का प्रकार पाया जाता है। तो देखिए इसमें क्या है, ये सेवेंटी एस, तो बी जो है करेक्ट आंसर है। नया अगला क्वेश्चन है आपका, सही विकल्प चुनिए। देखिए अभी कथन वाला भी क्वेश्चन आ गया है, क्योंकि ये 2024 में इस पैटर्न में पूछा जा रहा है, तो ऐसे तैयारी करना है आपको। अभी कथन है, कुछ कोशिकाएं जीवावस्था में प्रवेश करती हैं जिसके कारण कोशिका चक्र निष्क्रिय हो जाता है। कारण है जीवावस्था मेटोजेन एवं ऊर्जा समृद्ध यौगिक की अनुपलब्धता के कारण होती है। तो सही आंसर क्या है इसका? देखिए अभी कथन ए और आर दोनों जो है सत्य है और कारण आर अभिकथन ए का सही व्याख्या करता है। तो ए जो है 123 का ए करेक्ट आंसर होगा। 124 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 124 का क्वेश्चन है, कोशिका को प्रथम बार खोजा गया था। देखिए कोशिका को प्रथम बार खोजा गया था, ऐसा ऐसा क्वेश्चन तो आपके टेक्नीशियन और सहायक एग्जाम में भी बन सकते हैं, तो इसलिए इस question paper को करना बहुत इंपॉर्टेंट है। रॉबर्ट हुक ने खोजा था प्रथम बार कोशिका को, रॉबर्ट हुक ने, तो ध्यान रखेंगे 124 का ए जो है करेक्ट आंसर है। अगला है कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ सही उत्तर चुने। तो कॉलम फर्स्ट है और कॉलम सेकंड है। तो चलिए इसमें कॉलम फर्स्ट है, पहला है सकल प्राथमिक उत्पादकता, द्वितीय उत्पादकता, उत्पादक, आहार नाल, डी और सेकंड कॉलम है। तो इस तरह से इसका सही आंसर क्या होगा 125 नंबर का। तो चलिए देखते हैं कॉलम सेकंड में जो है, कॉलम सेकंड में जैसे सकल प्राथमिक उत्पादकता में कौन सा आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, हरे पौधे आएंगे। क्या आएंगे? हरे पौधे। बी का देखते हैं द्वितीय उत्पादकता में कौन होगा, तो द्वितीय उत्पादकता में होगा आपका उपभोक्ताओं द्वारा कार्बनिक तत्वों का निर्माण, तो ये हो जाएगा। सी में देखते हैं तो उत्पादक क्या होगा, तो ये सौर ऊर्जा से सकल कार्बनिक तत्वों का उत्पादन, और डी आहार नाल खाद्य श्रृंखलाओं का अंतर संबंध, तो डी का फोर हो जाएगा। इस तरह से 125 का 125 का बी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 126 नंबर का, निम्न में से किसे जगत में परिभाषित सीमाएं नहीं है। देखिए क्या बोला गया है, निम्न में से किस जगत किंगडम में परिभाषित सीमाएं नहीं होती है। देखिए 126 नंबर के क्वेश्चन का, तो ये जो है क्या है, प्रोटिस्टा है। क्या है, प्रोटिस्टा। बी यहाँ करेक्ट आंसर है। यहाँ डिटेल नहीं करेंगे, केवल आंसर देख रहे हैं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है और हम कैसे तैयारी करें। यहाँ कोई एक्सप्लेन नहीं होगा, केवल आंसर देखेंगे हम लोग। चलिए 127 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सर्दियों की सुबह मार्बल टाइल्स लकड़ी की टाइल्स की तुलना में ठंडी महसूस होगी, क्योंकि मार्बल टाइल्स क्या होती है, तो मार्बल टाइल्स लकड़ी की टाइल्स की तुलना में ऊर्जा का, सॉरी, उष्मा का बेहतर संवाहक है, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। 128 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, पवन ऊर्जा। अब देखिए ये जो है कूट में आंसर लेना है, पवन ऊर्जा कूट में देखना है, तो यहाँ क्या क्या होगा, एक जो है अंतरायिक ऊर्जा है, ये सही होगा 128 का। और चलिए आगे देखते हैं, दूरस्थ एवं पृथक जगहों पर अत्यंत उपयोगी है, ये भी सही है। और अगला है मौसम पर निर्भर नहीं है, ये गलत है, स्वच्छ ऊर्जा है। तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ये चारों आएंगे, तो बी जो है 128 का करेक्ट आंसर है। 129 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से क्या सबसे सरल प्रकार की गति है। देखिए सरल प्रकार की गति है सबसे, तो देखिए इसमें क्या है, सरल रेखीय गति, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया 129 का। 130 का देखते हैं, गर्म पिंड के ठंडे पिंड में उष्मा का स्थानांतरण कहलाता है, ये क्या कहलाता है, चालन कहलाता है। 130 का ए करेक्ट आंसर है। 131 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, उष्मा सदैव बड़ी वस्तु से छोटी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है, कथन है ये, कारण है विभिन्न प्रणाली जिनके द्वारा उष्मा का प्रवाह होता है वे चालन, संवहन एवं विकिरण है। तो देखिए इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों है, इसलिए ये आपके prayogshala technician और सहायक दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चन करिए आप लोग। तो देखिए 131 नंबर में कौन सा आंसर लिया गया है, देखिए कथन ए जो है क्या है, गलत है। कथन ए जो कहा गया है गलत है, किंतु कारण आर जो है सही है। ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन डी कथन ए गलत है किंतु आर सही है, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 131 का। तो चलिए देखते हैं 132 नंबर का क्वेश्चन, चलती ट्रेन में खड़ा एक यात्री ट्रेन के रुकने पर अचानक आगे की ओर गिर जाता है, निम्नलिखित में से यात्री के गिरने का कारण हो सकता है। तो यात्री के गिरने का कारण क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल नहीं, यात्री के पैरों एवं फर्श के बीच घर्षण बल नहीं, वेग में परिवर्तन के कारण जड़त्व। तो ये जड़त्व का नियम आप सभी जानते हैं, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया 132 का। 133 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्र रूप से लटकता हुआ चुंबकीय छड़ स्थिर अवस्था में रहता है, किस अवस्था में रहता है, चुंबकीय जो छड़ होता है उत्तर दक्षिण दिशा को इंगित करता है, तो ये ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 133 का। 134 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, कथन है और कारण है। तो देखिए कथन है वस्तु की दूरी लेंस से वस्तु की दूरी है कारण है इसे वस्तु से लेंस के प्रकाशिक केंद्र तक मापा जाता है। तो 134 का क्या है, कथन ए और आर दोनों सत्य है और कारण आर कथन ए का सही स्पष्टीकरण है, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए 135वें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वस्तु की विभिन्न स्थितियों के लिए अवतल दर्पण द्वारा बनाए गए प्रतिबिंब का मिलान करें। तो देखिए सी से परे, अब देखिए इसको मिलान करना है, तो यहाँ देखिए ए का सी से परे, तो ए का हो जाएगा एफ से सी के बीच, ए का सेकेंड, और बी का हो जाएगा सी, सी पर हो जाएगा सी, बी का वन, और सी का हो जाएगा सी और एफ के बीच, सी से आगे हो जाएगा सी का फोर, और एफ पर जो हो जाएगा डी, ये हो जाएगा आपका अनंत पर। तो इस तरह से है। तो सही आंसर क्या होगा, 135 का ए जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। फिर से मिला लीजिए, ए का टू, बी का वन, सी का फोर, डी का थ्री, तो ये जो है आपके करेक्ट आंसर होंगे। चलिए उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब हमेशा होता है। तो देखिए 136 का ये क्या होता है, वास्तविक नहीं होता, बड़ा नहीं होता, आभासी में बड़ा नहीं होता, छोटा होता है। उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित जो प्रतिबिंब होता है हमेशा छोटा बनता है। तो 136 का डी करेक्ट आंसर होगा। 137 का प्रति इकाई समय में संपीड़न या विरलन की संख्या बताती है। तो 137 में ये डी पिच क्या बताती है, पिच। अब देखिए 138 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। वजह देखिए खाली स्थान वजह से तेज ध्वनि लंबी दूरी तय कर सकती है। तो देखिए 138 नंबर में ये क्या है, उच्च ऊर्जा, बी जो है करेक्ट आंसर है। एक सौ उनचालीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यदि देखिए फोर ओम प्रतिरोधक, फोर ओम प्रतिरोधक द्वारा हंड्रेड जूल ऊर्जा उत्पन्न की जा रही है तो प्रतिरोधक के दो टर्मिनलों के बीच संभावित अंतर की गणना करें। तो 139 का क्या हो जाएगा, 20 वोल्ट। ये जो है ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चालीसवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दिए गए विद्युत घटकों का सही मिलान करें। तो देखिए फिजिक्स का भी है, केमिस्ट्री का भी है, आप देख पा रहे होंगे। तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे इसका आंसर कौन सा लिया गया है व्यापम द्वारा। तो ये जो है मिलान करें लिखा है। तो यहाँ पे देखिए 140 का, 140 नंबर का, तो ए का ट्रांजिस देखिए ट्रांजिस्टर, तो ए का क्या दिया है, ए का फोर, ये वाला जो दिख रहा है ए का फोर है। उसके बाद है बी का जो प्रतिरोध है ये वन है, ये पहला वाला जो चित्र बना है। दूसरा है आ, सी का आपका क्या है, थ्री है, ये वाला है सी का, और डायोड जो है डी का टू है। तो इस तरह से सी यहाँ पे करेक्ट आंसर लिया गया है, 140 का सी। अब चलिए 141 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। आ, कौन सा संयोजन एक सर्किट दिखाता है जहां प्रत्येक बल्ब बहने वाली धारा बिंदु एक्स पर बहने वाला धारा के समान होगी। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये चित्र बना हुआ फर्स्ट, सेकेंड, ये थर्ड है, ये फोर्थ, ये धारा आ, प्रत्येक बल्ब की बहने वाली धारा बिंदु को बताता है और इसमें जो है कह रहा है कि बिंदु एक्स पर बहने वाली धारा समान होगी, बहने वाली धारा बिंदु। तो देखिए 141 का, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ये जो चौथा वाला जो बना है आपका 141 नंबर का क्वेश्चन, ये चौथा जो चित्र है केवल चौथा, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ये प्रदर्शित करता है। अगला है सौ वाट विद्युत बल्ब एक मिनट में कितनी ऊर्जा स्थानांतरित करता है, 142, तो ये कितनी करता है 100, ये जो पहला ऑप्शन है 100 जे ये करता है। चलिए अगला देखते हैं, कथन फर्स्ट लेजर लाइटें अत्यधिक दिशात्मक होती हैं, ये कथन है। कथन सेकंड है लेजर का प्रयोग दांतों को सफ़ेद करने वाले उपकरण के रूप में किया जाता है। तो देखिए एक सौ तिरालीस में क्या है, दोनों कथन सत्य है लेकिन फर्स्ट और सेकंड का कारण नहीं है। दोनों कथन तो सत्य है लेकिन फर्स्ट जो कथन है वो जो है सेकंड का सही कारण नहीं है, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए एक सौ चवालीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, वन फोर्टी फोर, आर प्रतिरोध वाले तार के एक टुकड़े को पांच बराबर भागों में काटा जाता है, फिर इन हिस्सों को समानांतर में जोड़ा जाता है। यदि संयोजन का समतुल्य प्रतिरोध आर है तो अनुपात आर अपन आर है। तो देखिए एक सौ चवालीस नंबर का क्वेश्चन क्या होगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। अब देखिए इसको तो बनाना पड़ेगा आपको, ऐसे आंसर देखने से पता नहीं चलेगा, लेकिन इसलिए देख रहे हैं क्वेश्चन को कि इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ऐसे जो सॉल्व करना है इसे हम घर में तैयारी करें, अच्छे से पढ़ें। 145 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए स्तंभ फर्स्ट को सेकंड से मिलाना है। अब चलिए फर्स्ट का देखते हैं, इमली ये सोडियम कार्बोनेट है, फर्स्ट का बी सोडियम कार्बोनेट। अब चलिए देखते हैं सेकंड का, चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, टमाटर, ये टमाटर क्या है थर्ड का, तो ये ऑक्जेलिक अम्ल है, और कपड़े धोने का सोडा ये चौथे नंबर का, तो कपड़े धोने का सोडा क्या है, सोडियम कार्बोनेट है। तो फर्स्ट का सी एक बार मिलान कर लेंगे, फर्स्ट का सी फिर से, सेकंड का ए, थर्ड का डी और चौथे का बी है, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। 145 का बी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए नींबू के रस में होंगे, तो नींबू के रस में होंगे ये एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन, तो ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये सही है। चलिए अगला है, दंत का कारण है लार के पीएच का, देखिए दंत क्षय का कारण क्या है, 148 नंबर का क्वेश्चन, तो ये जो है क्या है 5.5 से कम हो जाना, ये दंत क्षय का कारण होता है। जो लार का पीएच मान का कितना हो जाता है तो 5.5 से कम हो जाता है तो दंत क्षय का कारण होता है। तो 148 का सी जो है करेक्ट आंसर है। अब एक सौ उनचास नंबर थोड़ा सा अलग पूछा है इसलिए नहीं देख रहे हैं, इस टाइप से क्वेश्चन आपके में उतना ज़्यादा नहीं पूछेगा। एक सौ पचासवां नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, कथन ए, एक मिश्रण में किसी भी अनुपात में एक से अधिक पदार्थ मिश्रित होते हैं तथा इसके घटकों को गुणों में दर्शाते हैं, गुणों को दर्शाते हैं। कथन चीनी एक सजातीय मिश्रण है। तो एक सौ पचासवें नंबर का जो क्वेश्चन, इसका आंसर कथन ए सही है किंतु बी क्या है गलत है, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर लिया गया है। तो 150 तक के क्वेश्चन हमने देख चुका है इसमें।
अगला जो है आ, अगला वीडियो जो है आपका आ, री जो टेट एग्जाम हुआ है उसका भी हम लोग देख लेंगे, आ, क्योंकि ये जो टेट एग्जाम का question paper है ये हमारे लिए बहुत अच्छा साबित होगा, क्योंकि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों का क्वेश्चन पूछा गया है व्यापम द्वारा। तो इस तरह से आपको और वीडियो चाहिए, question paper सॉल्व करना है, किस तरह से पूछा है और तैयारी हम कैसे करें, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही।